Hello guys, welcome back to another video. आज हम रिएक्शन करने वाले हैं Dr. Zakir Naik जी की वीडियो पे, जो कि डिबेट हाँ ज़्यादा ला रहे हैं और डिबेट कर रहे हैं विथ श्री श्री रविशंकर जी के से।
जो कि हम आजकल लेके आ रहे हैं बार बार।
और इनकी लास्ट टाइम हमने वीडियो की थी Dr. Zakir Naik श्री श्री रविशंकर जी के साथ अपना मतलब डिबेटेशन चल रहा था एक, और वो वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हो उस वीडियो को भी। उस वीडियो पर आपका बहुत सारा प्यार मिला था और वो बहुत ही बेस्ट वीडियो है एक। अगर आप हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म को एक साथ जोड़ना चाहते हो हमारे साथ, जैसे कि हम मिलके सब कुछ मतलब ऐसा देखते हैं कि कोई अलग अलग नहीं है, सब एक बराबर है, तो इक्वालिटी को अगर आप फॉलो करना चाहते हो तो वो वीडियो ज़रूर देख सकते हो, वो बहुत ही अच्छी वीडियो है उस चीज़ को लेकर।
हाँ, बहुत ही मस्त वीडियो है यार वो।
बाकी आज की हम जो वीडियो है वो डिबेट है, I don't know ये एक साथ है या अलग अलग है, मतलब पहले रविशंकर जी है या फिर Dr.
अभी हमने वीडियो देखी नहीं है मतलब,
Zakir Naik. अभी हम वीडियो चेकआउट कर लेते हैं, देख लेते हैं, फिर आपसे बातें करेंगे इसी वीडियो के बारे में। फिलहाल वीडियो को स्टार्ट कर लेते हो। लास्ट टाइम आपने अगर पुरानी वीडियोस हमारी नहीं देखी है या फिर आप जाकर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।
तो प्लीज जाकर देखिए चैनल पे।
फिलहाल वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
स्टार्ट कर लेते हैं।
क्या आप सच में भगवान?
ये कोई पूछने का प्रश्न है?
वेदों में सभी बातें हैं, न तस्य प्रतिमा अस्ति बात है, उसके लिए कोई प्रतिमा नहीं।
ये वैसे
भाई पुरुषोत्तम का सवाल है, हमारे हिंदू धर्म के पंडित आचार्य ये जानते हैं कि वेद और हिंदू धार्मिक किताबों में मूर्ति पूजा मना है, लेकिन हम शुरू में इतने मजबूत नहीं रहते, इसलिए हमारे जहन को कंसंट्रेट करने के लिए मूर्ति की ज़रूरत पड़ती है।
उसके लिए कोई प्रतिमा नहीं, और वो कॉमेडी थे मेरे
जब जहन मैच्योर हो जाए तब मूर्ति की ज़रूरत नहीं।
हंस रहे इसके बारे में। वैसे ये बात सही है, मैं भी मानता हूँ
भाई ने सवाल पूछा था कि हम जानते हैं हिंदू धार्मिक किताबों में लिखा है कि मूर्ति पूजा हराम है, मना है, लेकिन क्योंकि कंसंट्रेशन के लिए पहले पहले हम मूर्ति का सहारा लेते हैं, बाद में जब हम मेच्योर हो जाते तो जरूरत नहीं।
गलत है।
अगर मान लो जो आप कह रहे सही है कि पहले पहले इनिशियल स्टेज में आपको जरूरत है मूर्ति की इबादत करने के लिए, बाद में जब मेच्योर हो जाएंगे तो जरूरत नहीं, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि हम मुसलमान ऑलरेडी मेच्योर हो चुके हैं, हमको मूर्ति की जरूरत नहीं इबादत करने के लिए। और एक वक्त, एक समय, एक पंडित मुझसे बहस कर रहे थे और कह रहे थे यही चीज कि मैं जानता हूं कि मूर्ति पूजा हराम है, गलत है, लेकिन कॉन्सेंट्रेट करने के लिए जरूरत पड़ती। मिसाल दी उनने कि जब एक छोटा बच्चा पूछता है ये थंडर क्यों है, बादल क्यों गड़गड़ाते हैं, ये जब थंडर सुनते ना, या आसमान से आवाज जो आती है गड़गड़ाहट की, क्या है ये? तो पंडित कहने लगा हम कहते हैं बच्चे से, क्योंकि वो नहीं समझ पाता है, कि आए मां चक्की पिसती है।
आसमान में आई माँ नानी चक्की पीस रही है, क्योंकि बच्चा है क्या समझेगा।
हम्म
तो मैंने उससे कहा कि आप तो ये जवाब दे सकते हैं, लेकिन मैं ये जवाब नहीं दे सकता हूं, क्योंकि मैं अगर मेरे बेटे से कहूंगा कि ये थंडर जो है थंडर है इसीलिए क्योंकि आई माँ चक्की पीसती है, और जब वो स्कूल में जाएगा और चंद साल बाद ये सीखेगा कि thundering is due to sudden expansion of the rapidly heated air, उसके वजह से ये थंडर है, तो वो सोचने लगेगा कि टीचर गलत बोल रही है।
हम्म
जब उसे पता लगेगा टीचर सही बोल रही है, फिर बोलेगा मेरा पिता झूठ बोल रहे थे। इस्लाम में झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं, हक पूछने के लिए झूठ की जरूरत नहीं। हमें साफ साफ कहना चाहिए, हमें कहना चाहिए अच्छे अंदाज में क्यों थंडर होता है। जब गलत जवाब देंगे तो कल पकड़े जाएंगे और फिर सही नहीं होगा। हमें अच्छे अंदाज में समझाना चाहिए हमारे बेटे को। अगर हमें नहीं पता क्यों है तो बोलिए हमें नहीं पता। लेकिन आज के बच्चे पूछेंगे अब्बा आपको क्यों नहीं पता, वो हमें मजबूर करते हैं तहकीक करने पे। तो इस्लाम में सफेद झूठ भी जायज नहीं है। और पंडित कहने लगा कि इनिशियल स्टेज में जब बच्चा फर्स्ट स्टैंडर्ड में होता है तो उस टाइम हम उन्हें इबादत के लिए आइडल का सहारा लेने के लिए कहते हैं, मूर्ति का सहारा। जब वो ग्रेजुएट बनता है उस टाइम उसे जरूरत नहीं पड़ती मूर्ति की। तो मैं उस पंडित से कहा, जब भी हम मैथमेटिक्स सिखाते हैं बच्चे को फर्स्ट स्टैंडर्ड में, बेसिक्स जो फंडामेंटल्स सिखाते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड में, वो मजबूत होना चाहिए। जब फंडामेंटल्स ही गलत है तो इमारत तो बिल्कुल गलत होंगी। फंडामेंटल्स कभी गलत नहीं हो सकते। मैथ जब सिखा रहे तो आप ट्रिग्नोमेट्री, लॉगरिथम तो बाद में सिखाइए, अलजेब्रा, लेकिन बेसिक तो सही सिखाइए। फर्स्ट और सेकंड में क्या 2 + 2 = 4। अगर मेरा बच्चा कहेगा 2 + 2 = 5, मैं कहूंगा नो प्रॉब्लम, आप जब 10th standard में आएंगे उस टाइम मैं कहूंगा 2 + 2 is not equal to 5 is equal to 4। ये गलत है। हमें बुनियादी बात सही तरीके से पढ़ाना चाहिए। और वेद में बुनियादी बात है कि ईश्वर खुदा का कोई भी प्रतिमा नहीं है, कोई भी आइडल नहीं है, कोई भी इमेज नहीं है। तो ये हम किस तरीके से कह सकते कि पहले चलेगा बाद में मैं सही करूं? जो चीज गलत है गलत है। ये हमारा फर्ज है कि उनको बताए कि आइडल वर्शिप गलत है, बुत परस्ती गलत है, और सही चीज है कि सिर्फ हम एक खुदा की इबादत करें जिसका कोई भी प्रतिमा नहीं है। Hope that answers the question.
मार सकता है, तो क्या ये सही है? लेकिन अगर शोहर ऐसा करे तो क्या बीवी को परमिशन है उसे मारने की? ये उसका सवाल था। जो बहन सवाल कर रही है वो कुरान मजीद की एक आयत का हवाला दी नहीं उनने, मैं देना चाहता हूँ। सूरह निसा का सूरा नंबर 4 आयत नंबर 34 में जहाँ लिखा हुआ है कि अगर बीवी शोहर की बात नहीं मानती, कुछ हराम करती या नाफरमानी करती है, तो पहले शोहर बीवी को प्यार से समझाना चाहिए। नहीं समझती है तो उसको डांटी दे सकता है, उसके बाद बिस्तर पे नहीं साथ में रहना चाहिए, यानी it's a greater punishment. पहले प्यार से समझाओ, फिर डांटी दे के बोलो, फिर बिस्तर पे मत सो साथ में। उसके बाद अरबी लफ्ज़ है दरबा, आप उसको लाइटली मार सकते हैं। और हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ये लाइट मारना की मिसाल है कि मिसवाक से मारना। मिसवाक मतलब not toothbrush, toothbrush से आप पीट भी सकते होता है ना, हैंकरचीफ या रुमाल से मारना। It is a symbolic beating. और अल्लाह के रसूल फरमाते जब आप बीवी को मारे तो कभी चेहरे पे मत मारो, ऐसा मत मारो कि निशान रह जाए। उसका मतलब ये मारना सिर्फ एक चेतावनी है, कह रहा है आप लिमिट के बाहर जा रही है, तो ये मारना is more of a symbolic beating, it is not a physical pain. वो शोहर जब बीवी को मारता है उसको दर्द पहुंचाने के लिए नहीं मार रहा है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कहा कि चेहरे पे मत मारो, निशान नहीं आना चाहिए। उसका मतलब आस्ते से मारो। क्यों? मतलब ये आप अपनी हद पार कर चुकी है, ये अल्टीमेट वार्निंग है। लेकिन उसी तरीके से अगर शोहर बीवी को अपना हक नहीं दे रहा है उस वक्त ये सेम नहीं हो सकता। क्यों? अगर बीवी शोहर को मारेंगी तो शोहर थोड़ी बीवी को छोड़ेगा। ये कुरान की आयत है, उसके पहले ही सूरह निसा सूरा नंबर 4 आयत नंबर 34 में कि मर्द के पास ज़्यादा ताकत है, लेकिन उसको इख्तियार है कि अगर शोहर उसको हुकूक नहीं दे रहा है, वो शोहर से प्यार से बात करे, आप क्यों मुझे हुकूक नहीं दे रहे? अगर नहीं मानता है तो आर्बिट्रर लेके आओ, शोहर के तरफ से एक बड़े को बुलाओ, बीवी के तरफ से बुलाओ, बैठ के बात करो। फिर भी नहीं होता है, हुकूक नहीं दे रहा है, तो वो जाके काजी के पास निकाह फस्ख कर सकती है। निकाह फस्ख मतलब अगर शोहर उसके हुकूक नहीं दे रहा है, मिसाल के तौर पे रोज़ मारता है, रोज़ गाली देता है, हक नहीं दे रहा है, तो वो काजी के पास जाके निकाह फस्ख कर सकती है, मतलब nullification of the marriage. Hope this answer the question sister. आपका कोई दूसरा सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, आप या दूसरी कोई।
ओके, इसे तो गाइज ये वाली थी, और जो हमने सेकंड वाली वीडियो इसके अंदर ऐड कर ली है थोड़ी सी, वो अलग से थी, पर पहले वाली थी डिबेट पे ही, जो श्री श्री रविशंकर तो थोड़ा सा ही बोला था उन्होंने, और उन्होंने भी अलग तरीके की बात है, लेकिन जो इन्होंने कहा है हम काफ़ी हद तक मानते हैं कि आइडल, देखो ये हिंदू धर्म में भी है कि हमें मतलब कोई मूर्ति पूजा नहीं, गलत ही होते हैं, ये वेदों में लिखा हुआ है और हमारे धर्म की किताब में भी लिखा हुआ है।
हाँ, छोटी सी क्लिप थी हम्म। हाँ, वेदों में कहते हैं जब तक बच्चे को समझ नहीं रहती तो मूर्ति पूजा की पूजा करते रहते हैं।
हाँ।
मैं हाँ।
मतलब वो है कि हम कह देते हैं वो ठीक है, कॉन्सेंट्रेट के लिए अच्छा रहता है, ये भी मैं मान लेता हूँ, अच्छी बात है।
हम्म। हाँ, करनी तो चाहिए ही।
बट करनी तो है, मतलब होता है हमारे में कि हमारा वो धर्म है, हमारा वो कल्चर है, हम उसको फॉलो करते हैं। अब डेफिनेटली अगर हम अपना धर्म छोड़ देंगे, अपना कल्चर छोड़ देंगे, तो ये तो बिल्कुल ही अच्छी बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो आपके लिए भी मतलब आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते, है ना।
वो तो आप अपने तरीके से देख सकते हो कि आपके उसमें भी तो करना पड़ता है।
आप हाँ खुद नहीं कर, आप भी कुछ ना कुछ आप भी करते हो, नमाज पढ़ते हो, आप भी इबादत करते हो, तो हम अपने तरीके से करते हैं।
हम्म।
तो अलग अलग धर्म का अलग अलग कल्चर होता है, तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो।
हम्म। हम्म।
बट डेफिनेटली अगर आप छोटे बच्चे को देखो यार, इतना नहीं है, मेच्योर हो ही जाते हैं ऑलरेडी। आप बचपन में अगर आप सिखा रहे हो कुछ, तो आज के टाइम में बड़े होके भी वही थोड़ी ना मानेगा।
आज के टाइम में तो वैसे भी सब मैच्योर। हम्म।
जैसे इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, 2 + 2 = 4 होता है, मैं 10th standard में उनको बुलाऊँ नहीं 2 + 2 = 4 नहीं 5 होता है। ये तो कॉमन सेंस की बात है, खुद ही बच्चा समझ जाता है, ये तो अपने आप ही मेच्योर हो जाता है। इतनी भी ज़रूरत नहीं है कि हम पहले से ही मेच्योर है, ऐसा तो नहीं है ना कि हम ऑलरेडी मेच्योर हो जाता है बच्चा, समझ लेता है ये बात। बाकी वीडियो तो अगर हम एक नॉलेज के बेसिस पे देखें या आप लोगों को समझाए या रिएक्शन दे अपना, तो अच्छी है वीडियो, हमें पसंद आई। और आप लोग बताइए आपको कैसी लगी, टाइटल पे रिएक्शन पे कमेंट कर सकते हो आप हमारी, और कमेंट करके हमें नई नई वीडियोस भी बता सकते हो।
कैसी लगी?
और बाकी आजकल जो चल रहा है, हम हर तरह की वीडियो को लाने की ट्राई कर रहे हैं पूरा।
हम्म।
तो फिलहाल वीडियो को यहीं तक रखते हैं, एंड कर देते हैं।
कैसी लगी?
मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, thank you for watching this video.
Tata bye take care.